दोस्तों मैंने रिसेंट्ली मेरे कमेंट से केना तो उसमें काफ़ी लोग के कमेंट्स आई वे थे केर मंची अब तू पहले जैसे कम प्राइस में डोक्स नहीं लेकर आता इसी वैसे हमें वीडियोस में इतना ज्यादा मसा नहीं आता लेकिन भाई आप लोगे ये शिकायत भ आप लोगो तीन-टीन डोग फ्री अडॉप्शन के मिल जाएंगे लेकिन उससे पहले जो सेल के लिए वपीज हैं आप लोग उन्हें जरूर देखें क्योंकि उससे जादा मज़ा था आप लोगो इनमें भी आने वाला है तो सबसे बहले बात कते हैं एक ऐसी डोग बीड क कई गिनी जाती हैं जिसका नाम है चिहुवाबा तो उनके पास यह चिहुवाबा के दोईुपीज हैं एंड दोनोगे मेल हें फिमेल आप नों को इनमें महीं मिल पाएंगे एंडड पपी जो नह बहुत अच्छी डोग बीड है और काफी यूनिक भी होते हैं लेकिन नीक प्राइस जोनाफ वो तोड़ा से एक्स्पेंसिव होता है दूसरी स्मोल साइज की डोग स्पीड से और हाँ चीव वावा का शोट टेंपर्ड भी माना जाता है क्योंकि वह यह बले ही छोड़े साइज के हो लेकिन अग्रेशन इन में काफी जादा होता है तो इसी को कहते हैं चोड़े बैकेट में बड़ा दमाका और कहा जाता है कि अपने से बड़े डोग से भी बिल्कुल नहीं डरते तो चीव वावा एक काफी एनेजेटिक डोग बीड़ा है और यह काफी प्लेफुल भी होते हैं तो अगर आप छोड़े बच्चों के साथ रखना जाते हैं तो बेर चीज़े करक सकते हो तो अगर इन 25 की एज के बारे इंबात करें तो 65 डेस के हो चुके हैं मुझे कंफर्म नहीं है कि उन्होंने वेक्षिनिशन स्टार्ट कर वा दिया या फिर नी तो इस बारे में डिसकस कर लें डिलिवरी भी ऑनर से आप लोगो परस्लिक करके पता लेकिन प्राइस नेगोशेवल है बार गेरिंग कर सकते हो तो नेक्ष बात करते हैं पिटबूल के बारे में जो कि एक अमेरिकन पिटबूल डोग है बहुत अच्छी क्वालिटी में और ने इयर भी क्रोग कुरा रखे हैं तो इसके साथ आप लोग को दो ऑप्शेंस मिलत होते हैं क्योंकि जो पिटबूल आप लोग देखते हैं वो स्टेंडर साइज की होते हैं एंड कलर भी भाई काफी ब्यूडी बूल है बाकि नेचर के बारे में मुझे कुछ कंफर्म नहीं कि फ्रेंडली है या फिर अग्रैसिव तो इस बारे में डिसकस तो जरूर कर लेन किने का एंड ओने की जो लोकिशन है वो है सरदाना मेर्ट उत्रपरदेश से तो इस पहले तुमां आप लोग इसका मैटिंग चार्ज बता लेता हूं अगर आप लोग अपनी फीमिल की मैटिंग कराते हो ना तो आप लोगो बिल्कुल मिनिमम पे करना पड़ेगा जो है ज जो इसके प्राइस के डिवाइंट के ना यह वो गयो जश्क 5500 यानि 5,000 रुपे बाकि आप लोग बार गया निक कर सकते हो एंड बैक टू बैक आप लोगो फिर से काफी चीपिस प्राइस में डोग बीड मिलने वाली है जो है बाई बीगल आप लोग जानते हैं कि बीगल होती है और साथ में इनकी टेल की एंड में वाइट कर आप लोगो जरूरी मिलेगा अगर नहीं मिल रहा तो एक बार इनकी प्यूर्टी को जरूर चेक कर लें और गईस वीडियो की सबसे मज़ेदार बात पता है बाई यह जो फीमेल है यह प्रेगनेंट है लेकिन कितने द आप लोगों सिर्फ 200 किलोमेटर के अंदर ही इस फीमेल को प्रोवाइड कराएंगे और इस साथ में उन्हें एक छोड़ी सी कंडिशन भी है वह क्या है यह आप लोग उन्हें से डिसकस कर लें वह आप लोगो अच्छे से एक्स्प्लेइन कर देंगे और इसके प्राइस के के बारे में को नहीं जानता क्योंकि एक टाइम पर यह बहुत ज़्यादा फेमस डोग बीटती और आज भी है वैसे कुछ टाइम पहले इनका प्राइस थोड़ा सा इंक्रीज हो गया था अभी आप लोगो काफी डिसेंट से प्राइस में मिल जाएंगे वैसे उन्हें के प टाइम नहीं मिल बाता कि वो इनकी अच्छे से केर कर सके इसी विए से वह चाते किने एक बेश फैमली मिले जो इनकी केर भी करें उनके साथ अपना टाइम भी स्पेंट करें तो इस तो माँ आप लोगो इन वोपीस के लोड़ी बताए चुका हूं अगर बात करें लोकेश और पेर में पर्चेस करोगे तो शयाद आप लोगो और भी डिसकांट मिल जाए तो गईस अभी जो आप लोगो ने बीगल देखी थी वह एक प्रेग्नन फीमेल थी और यहाँ पर भी आप लोगो प्रेग्रन फीमेल मिल रही है वह भाई वह भी बिलकुल चिपिस प्राइ है और भाई अब जो काफी लोग यह कह रहे था ना कि चिप इस प्रैस में डोग लेकर आओ तो यह वीडियो देखने के बाद उनकी शेयर सिकायत कम हो गई तो delivery आप लोगो selected areas में मिल जाएगी लेकिन एक्ष्टा चार्ज पर एंड फाइनली अगर इसके प्रैस के बारे इंबात करें तो फिमिल आइटिंग वन मंत के आसपास से प्रेग्नेंट है एंड उनने जो इसके प्रैस के डिमांड किया ना वह के 16,000 पीस यानी 16,000 पे लेकि तो आप लोग इस पिटबूल को consider कर सकते हो वैसे उनने इसके भी सभी vaccination कम्प्लीट करा रखे है एंड डोग जो ना काफ़ी अच्छी quality में है एंड गाइस यह जो पिटबूल है यह काफ़ी अच्छी bloodline से भी है जो हर डाकू bloodline बाकि इसके बारे में उनने आप लोगो साथ मिल रहा है और गईस ओनर को तोड़ा सा जल्दी सेल करना है अर्जेंट में इसी वैसे इसका प्राइस काफी कम मिलेगा वैसे अगर इसकी एज के बारे में बात करें तो यह साड़े तीन महीने का हो चुका है डोग बिल्कुल friendly है वैसे अगर ओनर की location के बारे में बात अगर ना वह जश्ट एच थाउजंड पीस यानि सिर्फ आठ जार रुपे और गाईस अब बात करते हैं American Bully के बार में जो की pockets है इसका वपी है excellent quality में और brown कलर में यह कलर आप लोग को American Bully में काफी कम मिलता है वैसे उन्हें इसका प्राइस पहले से काफी कम कर दिया है तो यह दोनों एक दूसरे से बिलकूल अलग है American Bully काफी friendly dogs होते हैं अपनी families के लिए जबकि Pitbull को आप लोग ऐसे गार डोग बीड भी पर्चेस कर सकते हो और इस बीड में sizes को लेकर भी आप लोगो बहुत सारे options मिलते हैं क्योंकि इनमें Micro से लेकर double XL size तक मिल जाता है एंड द से बैश पपी एंड उने की जो location है वो है Mumbai से बाकि delivery के बारे में उनने कुछ mention नहीं कर रखा तो उस चीज़ को लेकर आप लोग डिसकस कर लें एंड फाइन लेकर pricing की बात करें तो पपी बहुत अच्छी quality में है उनने जो इसके price की डिवान किये वो किये 15,000 पीस यानी 15,000 रुपे एंड गाइस अमेरिकन बुली में जो आप क्वाइटी आप लोगो मिलने वाली ना यह तो भाई आप लोग ढूंड दे रहा जाते हो जो है मारले कलर वाई साथ में आप लोग इन पपीस के फादर को देखे कितनी जबरदस्त क्वाइटी में और यहां पर आप लो लोगो भी दो उप्षेंस मिल रहे हैं इनके कलर संगे साइस को लेकर भी वैसे उन्रके पास ब्लू कलर के वपीस भी अपैलिबल हैं और अगर आप लोग और वाई के साथ लेना चाहते हैं तो इस पपी की क्वाईडी देखे बहुत शानदार क्वालिटी का है तो नोर्मल के अमेरिकन बुलिट तो आप लोग कहीं सभी पर चेस कर सकते हो लेकिन अगर आप लोग को बजट का कोई इसू नहीं और आप लोग और आप लोग को ऐसी कॉईडी और ऐसा कलर चाहिए जो आप लोग को आसपास दो गया शैद आप लोग की सीटी में भी ना मिले तो आप Kakken करें तो स्टार्टिंग में आप लोगो बताइक को मिल जाए Edu ho लोग ऊनर सेख्रिण कर सकते हो। जनु लोगों का मैंना आज्यका प्रोह के भी आ 항 आप लोगों उसी प्रैस में मिल जाएगी और उन्हें पहले से इसके 1000 पीस भी कम कर दिये वैसे जर्मन शेफर्ड एक फीमेल है एंड मीडियम कोर्ट में वैसे उन्हेरा कहना है कि इसके जो हेर हैं वो ट्रिम करा रखे हैं तो वह फीमेल जो ना रिजल प्रूफ है औरडी है जब भी किसी गार डोग बीड को परचेस करते हो ना तो उससे पहले कुछ से उसके टेंपरेमेंट के बारे में चरूर कंफर्म कर लें क्योंकि फैमिली इसके लिए हर एक डोग बीड बिल्कुल फेंडली होती है और गाइस प्लीज अगर आप लोगो को कोई भी डोग प पर दौजंट पीस यानी सिर्फ चार अजार उपे तो गईस यहां से शुरू होते हमारे फ्री डोग और सबसे बहले बात करते हैं वर्ड की सबसे स्मार्ट डोग बीड के बारे में जो है लेबड़ाड ओर तो यह जो लेप्लाड ना यह बलैक कलर में और बिलकुल फ्री ह है adoption के लिए तो भाई हो सकता काफी लोग का यह क्वेशन हो कि यह तो एक बिल्कुल फेंडली डोग बीड है तो ओनर इसे फ्रीडप्शने लिए क्यू दे रहे हैं बाई कई लोगों की मजबूरी हो जाती है ओनरा कहना है कि ओनरों कहीं बाहर जाना बढ़ रहा है और गर पर जाये वह token money के नाम पर या फिर delivery के नाम पर अप लोग के पैसे बस सकते हैं आप लोग के साथ fraud भी हो सकता है तो प्लेश जो free के dogs होते हैं वह ब्लकुली free के होते हैं और आप लोग को डाएक्टी जाकर Adop करने होते हैं उनके वोपर delivery आप लोग को कोई कोई नहीं देगा अ ओनर के जो मोबाइल के शुरू के पांच अक्षर है वो है सेवन सीरो एट एट नाइन बाकि ये फाइब डिस्क्रिप्शन बोक्स से मिल जाएंगे और अगर बात करें ओनर की लोकेशन के बारे में तो वह में पूरी उत्रबर देश से डायक चाकरी अडोप करें तो नेक्श ओनर की यहां पर कुछ कंडिशन्स हैं और वह यह है कि सबसे वहले तो आप लोगे घर में ऐसी होना चाहिए दूसरी चीज जब भाई यह पपी इसको जनम देगी न तो उसमें से आप लोग को एक पेर ओनर को देना पड़ेगा क्योंकि यह जो सेवेंस के यह एक फिमिल है वह अलग-अलग है एक बिलू है और एक शैद ब्लैक है तो फिर एज के बारे इम बात करें तो यह जो फीमिल है ना बाई यह वन येर की हो चुके है एंड ओनर के मोबाईल के जो शुरू के पांच अक्षर है वह है नाइन नाइन जीरो नाइन बाकि एक फाइप डिस्क्र अधा एक्टिव है तो जिन लोग को एक हाई नजी लेवल की डोग बीट चे जिनके साथ आप लोग पूरा दिन खेल सको तो आप लोग इस फीमिल को अडोप कर सकते हो वैसे दोस्तों ओनरा कहना कि फीमिल जोना यह नियर हीट है काफी जल्दी हीट पर आ जाएगी तो कर अंदर के मोबाइल के शुरू के पांच अक्षर की बात करें तो वह है एट टू एट सेवन वन बाके फाइब आप लोग को डिस्क्रिप्शन बोक से मिल जाएंगे तो दोस्तों अगर आप लोग इस वीडियो को यहां तक देख रहे है और प्लीज आप लोग को वीडिय लेकर आता हूं इतनी बड़ी वीडियो बनाता हूं जिसमें तींचे अरगंटे लग जाते हैं तो इसकी एंश के बारें बात करें तो यह 15 मंस की हो चुके है और उने की जो लोकेशन वह है दिल्ली एंस की आसे एंड डायक जाकर एड़ोप करें और एक बार फिर से बाइ